यहां पर पच्चिम बनास बांध हैं, आप इस बांध को देखिए, इसमें जिस एक बारिज से पानी आया है, उसको आप जहां तक नजरे जा रही हैं, वहां तक आपको पानी ही पानी नजर आएगा, इसमें 7 साल में एक इंसन को लेता है, और कहते हैं ना कि यह पानी भोग लेता है, वह ऐसे लापरवा लोगों का भोग लेता है, नमस्कार में महाविर सेंग, पिछले दिनों जो भी पर तूफान आया था, उस तूफान ने कई जगे तबाई मचाई और कई जगे और बहुत ही अच्छे परिणाम मिले, हम अभी माउंट अबू गय हुए थे और वापी जा रहे थे, सरूप गंज के पास यहाँ पर पच्चिम बनास बांध है, आप इस बांध को देखिए, इसमें जिस एक बार इस से पानी आया है, उसको आप जहां तक नजर जा रही हैं, वहां तक आपको पानी ही पानी नजर आएगा, यह पूरा जो बांध है, वो इसा रखता है कि मतलब कई सालों बाद यह बांध में इतना पानी आया है, जो यहाँ पर लोग इसको देखने के लिए आ रहे हैं, और राजस्तान में आपको पता है कि विपरज़ तूफान ने बहुत कई जगे पर बहुत अच्छी मात्रा में वहां पर बारिश हुई है, उसका जैसे आप देखें जवाई बांध है तो वहां पर भी एकदम से उसका लेवल अप हुआ है, और इसी तरह से यह भी जो बांध था, मैंने भी इस बांध को खाली देखा हुआ है, इंदर लोग खेती करते थे, जो आसपास के गाव हैं, वहां के कुछ लोग इसमें ख निचाई के लिए जाता है, तो यहां पर मेरे साथ इनके यहां के निवासी हैं, इन से बात करते हैं, और इन से पूछते हैं कि यह कितने टाइम से आया है, क्या है, आपका क्या नाम आपका? अंदर पसिंगी, यही कहां के वाँ? मैं फुलाबे खेडा का हूँ, यह बांध इसमें यहां पानी जो एचाई के लिए नहीं तूफाने अपका? इसमें यहां प्रसण में अनसे पानी पानी ऑल भी आतना पानी आता है, यह आज के गावाँ में यह सीचाई के लिए जाता है, खागरवणा अज़ए में जाये का? आसपरा जाएगा नागपरा जाएगा और कियारा में जाएगा तलेटी जाएगा इधर से जाएगा बुला में जाएगा वासा जाएगा और बहुत गावा में पानी जाता है यह शिचाई के लिए लिए पीजल को जाता है सिफ पाई उससे यहान के आस पास के खेतों में जाता है लोग यहां पे पेले इतना साथ पैल इंकेश को देख ना आते ता मौन डावू से भी आते हैं यहां देखने के लिए सर अच्छा यह आगे जो है इसकी पूरी सिमा यह कहा तक है यह बहुत लंबी आगे तक है सर यहां से देखो आगे नजर भी नहीं पहुचती है सर यह पूरे इस एरिया का बड़ा बांद है यह सब से सिर्वे में यह सब तो आप देखिए आसपास के गाहों के लोगों में भी खुशी है लोग भी आ रहे हैं इस पानी इसके बांद में जो पानी आया उसको देखने के लिए यह जल संसादम विबाग की और से और आप देखिए इसमें स्टोरेज कैपिसिटी तेरा सौसे हम से फिट है और लाइन कैपिसिटी है बारा सौसे हम से फिट डैड स्टोरेज कैपिसिटी है सो हम से फिट जहां तक नज़र जा रही हैं वहां तक आपको पानी ही पानी नज़र आ रहा है और पहली बारी इसमें इतना पानी एक ही बारी इसमें इतनी इस तरीके से बांद का लबालब होना वाकई लोगों के लिए खुशी की बात हैं लोग यहां देखने आ रहे हैं इस बांध को इस तरह से भी लोग लापरवाई करते नजर आते हैं कभी कभी और कहते हैं ना कि यह पानी भोग लेता है वो ऐसे लापरवाई लोगों का भोग लेता है देखे कितनी लापरवाई कर रहे हैं पूरी बांध के बिल्कुल आगे तक गये हैं और अगर पैर स्लिप हुआ तो सीधा अंदर जाएंगे यहाँ पर बकाईदा लिखाओ भी हुआ था कि यह दूरगटना संभाविच चेत्रा या प्रवेशना करें फिर भी देखे कितनी लापरवाई करते हैं और यहाँ पर चड़कर यह जो लड़के थे वो फोटो खीच रहे थे और यहाँ से अगर पाव फिसला तो सीधा पानी के अंदर फिर कहा जाता है कि पानी भोग लेता है यह जाता है